नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel the investment Guruji. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Fine Organics इंडस्ट्रीज लिमिटेड, जिसको हम लोग Fine Organics भी कहते हैं, इस कंपनी के बारे में। कंपनी की बात करें तो कंपनी बनाती है स्पेशलिटी केमिकल के प्रोडक्ट, स्पेशलिटी केमिकल ये कंपनी बनाती है। अगर हम लोग आज कंपनी की यहाँ पे बात करें तो two thousand seven hundred and sixty nine rupees की कंपनी की जो है लास्ट क्लोजिंग थी। 461 पॉइंट्स जो है ये स्टॉक आज अप रहा, यानी कि जो है अराउंड 20% की हमने जो है एक शानदार रैली स्टॉक में देखी। हम लोग कंपनी की बात करें तो कंपनी जो है स्पेशलिटी केमिकल बनाती है। इसकी वैल्यूएशन की डिटेल्स एज वेल एज इसके प्रोडक्ट की डिटेल ऑलरेडी बना के रखी है। अगर आप ऊपर आई पे क्लिक करोगे तो वहां से आपको ये जो है वीडियो की लिंक वहां से मिल जाएगी। इस कंपनी की बात करूँ तो 1980 रुपीज़ पे हमने लास्ट टाइम ये कंपनी स्पॉट की थी, रिकमेंड की थी और वहाँ से भी कंपनी अच्छा रिटर्न दिया है। अगर हमने लॉन्ग लंबे अवधि का लॉन्ग टर्म अगर हम लोग यहाँ पे इन्वेस्टर रहे तो एक शानदार रिटर्न कंपनी अभी भी दे सकती है। अगर हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करें तो इस कंपनी की हम लोग जो है वैल्यूएशन की डिटेल हम लोग जानेंगे इस वीडियो में, लेकिन बहुत ही ऊपर ऊपर से देखेंगे क्योंकि ये जो पहला वीडियो बनाया था तो उसमें बहुत ही डिटेल में वैल्यूएशन या फिर इस कंपनी की जो है प्रोफाइल के बारे में डिस्कशन हुआ था। तो अगर आप ऊपर आई पे क्लिक करोगे तो आपको एक स्पेशलिटी केमिकल की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जहां पे most of the eight to ten speciality chemical जो बढ़िया स्टॉक है तो ऑलरेडी कवर किए गए हैं, तो वहां से आप ये स्टॉक जो है उसकी वीडियो वहां से देख सकते हो। इसी के साथ हम लोग वैल्यूएशन के बाद इस कंपनी की जो है टेक्निकल एनालिसिस करेंगे, कौन सी लेवल स्टॉक में बेस्ट निकल के आ रही है इन्वेस्टमेंट पर्पज। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों अगर आपने the investment guru channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, इसके साथ बेल आइकन पे प्रेस करना ना भूले ताकि हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। अगर हम लोग Fine Organics कंपनी की बात करें तो 1970 यानी कि अराउंड जो है हम लोग 50 साल पुरानी कंपनी कह सकते हैं, तो अच्छा खासा एक्सपीरियंस है इस कंपनी को। अगर हम लोग इस कंपनी की बात करें तो स्पेशलिटी केमिकल ये कंपनी बनाती है। स्पेशलिटी केमिकल का यूज़ हमें ऑलरेडी पता है, जिस हिसाब से बहुत सारे सेक्टर को स्पेशलिटी केमिकल लगता है। प्लास्टिक हो गया, फूड हो गया, रबर हो गया, कॉस्मेटिक फार्मा मतलब फार्मास्यूटिकल की जो भी दवाई होती है उसके लिए होता है, कॉस्मेटिक की जो भी हम लोग डेली यूज़ में कॉस्मेटिक के प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, डेली सोप यूज़ करते हैं, उसमें सारे में जो है ये स्पेशलिटी केमिकल लगता है। As well as paints and inks में लगता है, टेक्सटाइल की कंपनी को लगता है, एज वेल एज फूड की कंपनियों को लगता है। ओवरऑल देखा जाए तो सारी बड़ी बड़ी यहाँ पे सेक्टर की बात करें तो सारे बड़े सेक्टर को जो है इनका स्पेशलिटी केमिकल यूज़ होता है। तो आने वाले सालों में स्पेशलिटी केमिकल का यूज जिस हिसाब से बढ़ेगा तो उस हिसाब से इस कंपनी का जो है यहाँ पे हम लोग प्रोडक्ट का डिमांड बढ़ते हुए देख सकते हैं। दोस्तों सिंपल लॉजिक है यहाँ पे अगर देखा जाए तो किसी भी कंपनी आपको लंबे टाइम के निवेश करना है तो आप एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखिए कंपनी प्रोडक्ट क्या बनाती है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ देखिए कि कंपनी के प्रोडक्ट का फ्यूचर में डिमांड कैसा रहेगा, और तीसरी बात देखिए वैल्यूएशन क्या है कंपनी का। अगर ये तीनों पॉइंट अच्छे लगते हैं आपको और कंपनी अगर बढ़िया लगती है, पिछले चार पाँच साल का अगर इस कंपनी का जो है फाइनेंशियल ट्रैक रिकॉर्ड भी बढ़िया है, तो ऐसे कंपनी में जो हम लोग लंबे टाइम के लिए निवेश कर सकते हैं।
यहाँ पे कंटिन्यूसली हमें जो है इसके बाद ट्रैक करना है न्यूज़ को। अगर आप ये लॉजिक समझ गए तो यहाँ पे आपको किसी भी की ज़रूरत नहीं कौन से स्टॉक में निवेश करना है नहीं करना है ये जो है जानने के लिए। और यही लॉजिक हम लोग जो है इस चैनल के माध्यम से देखते हैं, समझते हैं और सीखते हैं। दोस्तों चलिए बढ़ते हैं इस कंपनी को और आगे यहाँ पे डिटेल में जानते हैं। अगर हम लोग कंपनी के वैल्यूएशंस की बात करें तो 7076 करोड़ यानी कि मिड कैप साइज की कंपनी है ये। हम लोग स्टॉक के पी की बात करें तो 45 पे चल रहा है स्टॉक का पी। इंडस्ट्री पी से कंपेयर कर रहे हैं तो इंडस्ट्री पी चल रहा है 19.84 पे, तो इंडस्ट्री पी से अच्छे खासे महंगे दामों पे करंटली जो है कंपनी कामकाज करते हुए हमें देखने को मिल रही है। अगर हम लोग रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो शानदार 29.45% का रिटर्न ऑन इक्विटी इस कंपनी ने दिया है। हम लोग सेल्स ग्रोथ की बात करें तो अच्छा खासा सेल्स ग्रोथ है इस कंपनी का पिछले तीन साल के टेन परसेंट के आसपास का। फेस वैल्यू की बात करें तो पाँच पे चल रहा है। डेप्थ की बात करें तो 91 करोड़ का इस कंपनी के ऊपर डेप्थ है। रिजर्व की बात करें तो 603 करोड़ का रिजर्व है इस कंपनी के पास। तो ओवरऑल देखा जाए तो मार्केट कैप जिस जितना है तो उसका अराउंड जो है हम लोग कह सकते हैं ऑलमोस्ट एट टू नाइन परसेंट के आसपास का इस कंपनी का जो है रिजर्व है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। अगर हम लोग कंपनी का डेप्थ इस हिसाब से कंपेयर करें, इस कंपनी का मार्केट कैप और रिजर्व देख के, तो ओवरऑल देखा जाए तो ये कंपनी हम लोग जो है डेप्थ फ्री कह सकते हैं। अगर हम लोग कंपनी के प्रमोटर का कोई शेयर प्लेयर नहीं वो देखें तो कोई भी शेयर कंपनी के प्रमोटर का गिरवी नहीं है। अगर हमें किसी भी कंपनी में लंबे टाइम के लिए निवेश करना है तो पिछले चार से लेके पाँच साल का हमें डेटा हमेशा कंपेयर करना चाहिए, परफॉर्मेंस हमेशा कंपेयर करना चाहिए in terms of sales, revenues, interest, total profit, तो कैसा इस कंपनी का हो रहा है। अगर हम लोग कंसोलिडेटेड लेवल पे देखें तो पिछले पाँच साल का यानी कि मार्च 2016 से लेके मार्च 2020 का अगर हम लोग यहाँ पे डेटा एनालिसिस करें तो टोटल इस कंपनी का इनकम है 2016 में था 662 करोड़, जो कि consistently year on year basis पे बढ़ रहा है। अगर हम लोग मार्च 2020 की बात करें तो 1058 करोड़ का इस कंपनी का जो है टोटल इनकम हो चुका है, जो कि कंसिस्टेंटली बढ़ रहा है। तो देखा जाए तो बहुत ही अच्छी बात है कंपनी के लिए। और लोग कंपनी के एक्सपेंडिचर की बात करूँ तो एक्सपेंडिचर 536 करोड़ था मार्च 2016 में, तो ये भी कंसिस्टेंटली बढ़ रहा है। और अभी जो मार्च 2020 की बात करूँ तो 832 करोड़ इस कंपनी का जो एक्सपेंडिचर है। तो देखा जाए तो मेन एक्सपेंडिचर होता है इस कंपनी का कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम्ड, तो जिस हिसाब से इस कंपनी का इनकम बढ़ेगा तो उस हिसाब से इस कंपनी का एक्सपेंडिचर भी जो है बढ़ते हुए हम लोग देख सकते हैं। अगर हम लोग कंपनी के इंटरेस्ट की बात करें तो 8 करोड़ था इंटरेस्ट मार्च 2016 में, और हम लोग आज के डेट की बात करें तो 4.82 करोड़ है। और ओवरऑल देखा जाए तो कंपनी कंसिस्टेंटली यहाँ पे जो है इसके इंटरेस्ट यानी कि डेप्थ घटाने पे जोर दे रही है। एज वेल एज अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो जिस हिसाब से हमने डेप्थ देखी तो एक डेप्थ फ्री कंपनी हम लोग इस कंपनी को जो है कह सकते हैं। अगर हम लोग फाइनली बात करें नेट प्रॉफिट की, नेट प्रॉफिट हुआ है मार्च 2016 में 76 करोड़, जो कि consistently year on year basis पे बढ़ रहा है। अगर हम लोग मार्च 2020 की बात करें तो यहाँ पे 170 करोड़ का इस कंपनी का जो है नेट प्रॉफिट हो चुका है। तो ओवरऑल देखा जाए तो कंसिस्टेंटली नेट प्रॉफिट बढ़ रहा है कंपनी का, कंसिस्टेंटली कंपनी का इनकम बढ़ रहा है, कंपनी इंटरेस्ट जो, जो है घटाने पे जोर दे रही है। तो ओवरऑल वैल्यूएशन के हिसाब से जो है कंपनी बहुत ही बेहतरीन लग रही है। सिर्फ अगर एक पॉइंट मेंशन करना चाहे यहाँ पे जो निगेटिव लग रहा है मुझे, तो इस कंपनी का जो करंट पी जो चल रहा है, पी का रेशियो चल रहा है, तो वो हायर है इसके इंडस्ट्री पी से। तो ये अगर एक पॉइंट छोड़ दे तो ओवरऑल देखा जाए तो कंपनी का जो है overall performance, overall track record बहुत ही अच्छा है।
दोस्तों चलिए करते हैं कंपनी का टेक्निकल एनालिसिस। अगर हम लोग यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस से पहले कंपनी का यहाँ पे करंट प्राइस देखें तो वो चल रहा है two thousand seven hundred and seventy rupees के आसपास। अगर हम लोग यहाँ पे कंपनी देखें तो कंपनी जो है लिस्ट हुई थी अराउंड 2018 जुलाई में, यानी कि अराउंड दो साल इस कंपनी को रिसेंटली हो चुके हैं। अगर हम लोग आईपीओ की प्राइस देखें तो आईपीओ की प्राइस थी सात सौ अस्सी रुपये पे। तो अगर हम लोग इस हिसाब से भी कैलकुलेट करते हैं तो two seven seven zero minus seven eighty, तो इस हिसाब से उन्नीस सौ नब्बे रुपये इस कंपनी की प्राइस ऑलरेडी बढ़ चुके हैं। अगर उसको इस हम लोग सात सौ अस्सी से मल्टीप्लाई डिवाइड करते हैं और हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं तो two hundred and fifty five percent का रिटर्न जो है इस कंपनी ने विद इन जो है टू ईयर्स में दे दिया है। तो अगर हम लोग इसको जो है डिवाइड बाय टू करते हैं तो ओवरऑल देखा जाए तो एक साल में इस कंपनी ने जो है one twenty, hundred and twenty seven percent का एक बेहतरीन रिटर्न दिया है। तो हम लोग इस कंपनी के अब तक का है multibagger return stock already deliver कर चुका है इस कंपनी ने। वो कह सकते हैं कि हर साल इस कंपनी ने जो है पैसा डबल से भी ज़्यादा कर दिया है इन्वेस्टर का। अगर हम लोग कंपनी का यहाँ पे चार्ट एनालिसिस देखें तो अराउंड हम लोग देख सकते हैं जुलाई मंथ में ये कंपनी जो है लिस्ट हुई थी और इसके बाद अच्छा खासा रिटर्न स्टॉक ने जो है डिलीवर किया है। और हम लोग आज की करंट प्राइस की बात करें तो two thousand seven hundred sixty nine के आसपास जो है क्लोजिंग रही है आज के दिन की। अगर हम लोग स्टॉक के कुछ दूसरे इंडिकेटर्स की बात करें तो 80 पे चल रहा है इस कंपनी का आरएसआई का इंडिकेटर, यानी कि ओवरबॉट जोन में पहुंच चुका है। यहाँ पे पहले भी हम लोग देख सकते हैं ओवरबॉट जोन में पहुंच चुका था, लेकिन वहां से थोड़ी करेक्शन आई थी, प्रॉफिट बुकिंग आई थी। तो करंट लेवल से आरएसआई चार्ट पे हम लोग जो है प्रॉफिट बुकिंग आते हुए देख सकते हैं आने वाले कुछ सेशन में। अगर हम लोग यहाँ पे एमएसीडी चार्ट की बात करें तो करंटली एक बुलिश क्रॉसओवर बना है, जिस हिसाब से इस कंपनी की कैंडल जो रिसेंट बनी है, अच्छी खासी बड़ी कैंडल आज के दिन बनी है, जिसने 20% का जो एक रिटर्न दिया है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो एक बुलिश क्रॉसओवर बना है, लेकिन यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं बुलिश क्रॉसओवर मल्टीपल टाइम्स बने हैं, जिस हिसाब से पिछले कुछ जो है महीनों से कंपनी यहाँ पे भागते हुए हमें देखने को मिल रही है। तो उस हिसाब से बुलिश क्रॉसओवर बना है, बियरिश क्रॉसओवर भी बने थे, लेकिन जिस हिसाब से कंपनी का मूवमेंट रहा है उस हिसाब से कंपनी ने जो है कंसिस्टेंटली रिटर्न दिया है। तो वहाँ से जो है बुलिश बेरिश क्रॉसओवर ज़्यादा दिन तक हम लोग टिक नहीं पाए, ऐसा देख सकते हैं इस चार्ट लेवल पे। अगर हम लोग यहाँ पे बोलिंजर बैंड लेवल पे देखें तो प्री कोविड लेवल था इस कंपनी का two thousand four hundred seventy rupees के आसपास। तो कंपनी जब मार्केट गिरा तो गिरी थी और अराउंड जो है one hundred one thousand five hundred rupees के आसपास का लो लगाया था और इसके बाद कंपनी ने अच्छा खासा जल्दी रिकवर कर लिया है खुद को। अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो कंपनी का एक ट्रेंड बना है, जब कंपनी यहाँ पे जो है इसके बोलिंजर बैंड के अपर साइड को हिट करती है तो वहाँ से हमें एक प्रॉफिट बुकिंग आते हुए दिखती है। यहाँ पे भी इसने इसके अपर बैंड को हिट किया और वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आई। इसके जो मिडल जो बॉलिंजर बैंड का लेवल है उससे भी थोड़ा नीचे जाती है कंपनी, लेकिन वहाँ से रिकवर हो जाती है। यहाँ पे अगर हम लोग इस लेवल का भी ट्रेंड देखें तो इस लेवल पे कंपनी ने जो है इसका मिडल बोलिंजर बैंड के लेवल को जो है सपोर्ट बन का बना के फिर से ऊपर बढ़ गई। यहाँ पे फिर से एक अपर कंपनी जो है अच्छा खासा यहाँ पे जो है रैली दी, लेकिन उसके बाद फिर से जब बोलिंजर बैंड के अपर लेवल को हिट किया तो वहाँ से फिर से कंपनी में प्रॉफिट बुकिंग आई। लेकिन प्रॉफिट बुकिंग के बेसिस पे ये कंपनी जो है इसके मिडल लेवल जो आ रहा है बोलिंजर बैंड का, तो उसको सपोर्ट लेके फिर से कंपनी जो है ऊपर बढ़ गई। और हम लोग करंट लेवल की बात करें तो जिस सबसे कंपनी जो है इसके अपर बैंड को हिट कर दिया है, तो मे भी आने वाले कुछ सेशन में हम लोग जो है आर एम एस सी डी के चार्ट पे भी हम लोग थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आते हुए देख सकते हैं। अगर हम लोग कंपनी के इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज की बात करें तो पचास का मूविंग एवरेज जो है 200 का जो मूविंग एवरेज है और 100 का जो मूविंग एवरेज है, तो तीनों इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज के अच्छे खासे ऊपर जो है कंपनी अभी ट्रेड करते हुए हमें देखने को मिल रही है। अगर हम लोग कंपनी के सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें based on the pivot point chart, तो पिवट पॉइंट निकल के आ रहा है टू थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ के आसपास। हम लोग इस कंपनी का पहला सपोर्ट देखें तो वो था टू थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ पे, जो कंपनी ने अच्छे वॉल्यूम के साथ क्रॉस किया था, लेकिन वहाँ से जो है इसका सेकंड रेजिस्टेंस जो निकल के आ रहा था दो हज़ार चार सौ रुपये पे, तो यहाँ पे कंपनी टिक नहीं पाई इस लेवल पे और यहाँ से थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग हमें इस लेवल पे दिखी। लेकिन यहाँ पे जो है इस कंपनी का पहला रेजिस्टेंस को सपोर्ट बना के ये कंपनी फिर से जो है यहाँ पे अच्छी रैली दी। आज के दिन यहाँ पे इस कंपनी जो है इसका थर्ड रेजिस्टेंस जो कि निकल के आ रहा है दो हज़ार सात सौ चालीस रुपए के आसपास, तो उसको भी कंपनी ने तोड़ के अभी जो है दो हज़ार सात सौ सत्तर रुपए के आसपास जो है ट्रेड कर रही है। तो जिस हिसाब से कंपनी ने रैली दिखाई है और पास परफॉर्मेंस रहा है, तो यहाँ से हम लोग थोड़ी जो है प्रॉफिट बुकिंग कुछ दिनों में कुछ सेशन में आते हुए देख सकते हैं। अगर हम लोग यहाँ पे इसके सपोर्ट की बात करें तो वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड पे इस कंपनी का जो है पहला सपोर्ट निकल के आ रहा है, दूसरा सपोर्ट है एक हज़ार सात सौ रुपये पे। तो ओवरऑल देखा जाए तो कंपनी अच्छे खासे पॉजिटिव जोन में है, मूविंग एवरेज के भी ऊपर चल रही है। तो देखा जाए तो कंपनी एक बहुत ही बेहतरीन विकल्प रहेगा अगर आप हमें जो है लंबे अवधि के लिए यहाँ पे निवेश करते हैं तो। अगर आप यहाँ पे ऑलरेडी इस स्टॉक की में पोजीशन लेके रही है तो इस स्टॉक को आप करंट लेवल पे बेसिस पे होल्ड कर सकते हो, क्योंकि ऑलरेडी अच्छे रिटर्न दिए। अगर आप पोजीशन ट्रेडर हो तो यहाँ से आप जो है प्रॉफिट बुकिंग कर ले सकते हो, क्योंकि जैसे हमने आरएसआई चार्ट पे देखा, एमएसीडी चार्ट पे देखा, बोलिंजर बैंड पे देखा, तो तीनों लेवल पे हमें जो है करेक्शन आते हुए देख सकते हैं कुछ आने वाले सेशन में। तो पोजीशन ट्रेडर के हिसाब से आप प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिए, लॉन्ग टर्म हिसाब से आप होल्ड करके रखिए, फ्रेश एंट्री के लिए आप अवॉइड कीजिए, क्योंकि जिस हिसाब से और बॉट सिचुएशन में स्टॉक पहुंच चुका है तो वहां से थोड़ा करेक्शन आ सकता है, तो नीचे के लेवल पे हमें स्टॉक मिल सकता है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप इस जो है स्पेशलिटी केमिकल के दूसरे भी जो है स्टॉक ट्रैक कर सकते हैं। अगर आप ऊपर आई पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे स्पेशलिटी केमिकल की एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई गई है, जहाँ पे जितने स्पेशलिटी केमिकल है सात आठ केमिकल्स, तो उन सारों का जो है वीडियो बना चुका हूँ मैं, तो वहाँ से जाके आप जो है वो वीडियो देख सकते हैं, उन कंपनी को ट्रैक कर सकते हैं, वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं और अच्छी लेवल आए गिरावट आए तो आप अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं लंबे अवधि के लिए। तो दोस्तों इस स्टॉक के लेवल्स और सपोर्ट जरूर ध्यान में रखिए और उसके बाद इस स्टॉक में जो है एंट्री एग्जिट के बारे में सोचिए। अल्सो आपका पर्सनल एनालिसिस जरूर कीजिए और उसके बाद ही इस स्टॉक में जो है एंट्री एग्जिट के बारे में सोचिए। तो दोस्तों that's all for this video, thanks for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, अल्सो इस वीडियो को शेयर करना ना भूले, also the investment guruji channel को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.